नवेंबर और दिसेंबर दुनिया भर में गाड़ियों के मेले के लिए जाना जाता है। इटली के मिलान में इन दिनों आटो एक्सPO चल रहा है जहां रॉयल इंफिल्ड ने अपनी बाइक पेश करके धमाका किया है। रॉयल इनफिल्ड ने बुल्ट के दिवानों के लिए नई ट्विन सिलिंडर की बाइक पेश की है। इस रोयल इंट फील्ट की क्या है खासियत? जाने इस रेपोर्ट में मिलान शहर में चल रहे है मोटर बाइक शो में नए ट्विन सिलिंडर कॉनसेप्ट के अएक्स बाइक रोयल इंट फील्ट ने पेश की Royal Infield Concept KX का डिजाइन पुरानी KX बाइक से ही प्रभावित है पुरानी KX बाइक में 1140 CC V-Twin इंजिन दिया गया था लेकिन इस Concept KX में नया V-Twin इंजिन लगा है पुरानी Royal Infield बाइक में एर कूल्ड मोटर था जबकि नई बाइक में Oil Cooled Unit दी गई है जैसा कि होता आया है कमपनी ने अपनी इस बाइक की जानकारी अभी तक शेयर नहीं की है लेकिन इंजिन पर दिखे स्टीकर से माना जा रहा है कि ये 838 CC Liquid Cooled इंजिन होगा बाबर स्टाइल वाली इस बाइक में स्टाइलिश लुक वाला तेल टैंक दिया गया है और कॉपर फिनिश के साथ ही हरे रंग में पेश किया गया है इसके इंजिन और डूरल एक्जॉस्ट पर काले और सिल्वर से फिनिश किया गया है सीट और हैंडल बार ग्रिप्स पर लेधर से फिरिश किया गया है Royal Enfield की Concept KX पुरानी लेजंडरी बाइक से कई समान ताए है लेकिन नई बाइक को कुछ मॉडन लुक दिया गया है हम आपको ये भी पता दिं कि Royal Enfield Concept KX बाइक एक डिजाइन कॉनसेप्ट है और अभी इसका production नहीं होगा लेकिन माना जा रहा है कि कमपनी भविश में इस डिजाइन की बाइक पेश कर सकती है कुल मिलाकर ये कहना सही होगा कि बुलेट की सवारी करने वाले दिवानों को इस बाइक को चलाने के लिए थोड़ा इंतिजार करना होगा और अपनी हसरतों को काबू में रखते हुए बुलेट की इमेज से आहे भरते रहना होगा